अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ज़मीन पर एक दिन में 24 घंटे ही क्यों होते हैं? और क्या आपको पता है कि सन 2050 तक हमारी ज़मीन के साथ क्या होगा? प्लस क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे प्लेनेट का टोटल वजन कितना है? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको प्लेनेट अर्थ के मुतालिक ऐसे शॉकिंग फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, अगर ज़मीन की साइज़ की बात की जाए तो ये काफ़ी बड़ी और वसी है। इस पर करोड़ों नहीं बल्कि अरबों लोग रहते हैं। इसके अलावा इस पर जानवर, समुंदर, पहाड़, दरख्त और इस तरह की कई चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ज़मीन का टोटल वज़न कितना होगा? वैसे तो ज़मीन का एग्जैक्ट वज़न पता कर पाना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन साइंटिस्ट की एक टीम ने इस पर कंप्लीट रिसर्च की है। इन्होंने बहुत से फार्मूलाज और मेजरमेंट्स का इस्तेमाल करके ज़मीन का टोटल वेट नापने की कोशिश की और आप बिलीव नहीं करेंगे कि इन साइंटिस्ट के मुताबिक हमारी ज़मीन का कुल वजन तेरह अरब ट्रिलियन टन से भी ज्यादा है। वेल, ये वजन इतना ज्यादा है कि मैं और आप तो इसे इमेजिन भी नहीं कर सकते। और तेरह अरब ट्रिलियन में आखिर कितने जीरो आते हैं, इन्हें भी गिन पाना बहुत मुश्किल है। ये रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों, हम सब बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि दरख्त हमारी ज़मीन का सबसे अहम और लाजमी हिस्सा है। ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं जो कि इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए हर कोई ये कहता है कि ज़मीन पर ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त और पौधे लगाने चाहिए। इवन कि ये भी कहा जाता है कि अगर ज़मीन से दरख्त ख़त्म हो जाएं तो इंसान का ज़िंदा रहना इम्पॉसिबल हो जाएगा। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये बात कम्प्लीटली रॉन्ग है। इस बात में कोई शक नहीं है कि दरख्त हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये सिर्फ हमें सौ में से अट्ठाईस फीसद ऑक्सीजन ही देते हैं। इसके अलावा दुनिया में बहत्तर फीसद ऑक्सीजन हमें समुद्र से मिलती है। इसका मतलब ये है कि दुनिया की तीन तिहाई ऑक्सीजन समुद्र जनरेट करता है। और इससे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो दरख्त हमें अट्ठाईस फीसद ऑक्सीजन देते हैं, इस ऑक्सीजन का बाईस फीसद हिस्सा अमेज़न के जंगलों से जनरेट होता है। It means कि अमेज़न के जंगलों के अलावा दुनिया भर में जितने भी दरख्त मौजूद हैं वो सारे मिलकर हमें छह फीसद ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। ये रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों, ये बात तो हम सब जानते हैं कि एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं और चौबीस घंटे गुजारने के बाद एक नया दिन शुरू हो जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दिन हमेशा से चौबीस घंटे का नहीं था। आज से कई हजार साल पहले एक दिन में इक्कीस घंटे ही हुआ करते थे। लेकिन हमारी जमीन में तब्दीलियां आने की वजह से दिन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते गए और अब एक दिन चौबीस घंटे का होता है। लेकिन अगर जमीन में आने वाली तब्दीलियों की बात की जाए तो इनकी मेन रीजन ज़लज़ले और इरप्शंस वगैरह होती हैं। असल में जमीन क्योंकि एक फ्लो में गर्दिश कर रही है और अगर किसी जगह पर ज़लज़ला वगैरह आता है तो इसका फ्लो टूट जाता है और जब ये फ्लो टूटता है तो जमीन की स्पीड कम हो जाती है, जिससे वो सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करने में देर लगाती है और इससे वक्त ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि जमीन की स्पीड हर साल 1.7 मिली सेकंड कम हो जाती है और साइंसदानों का कहना है कि एक दिन ऐसा आएगा कि ज़मीन हरकत करना बंद कर देगी और शायद ये वही वक्त होगा जब सूरज मगरब से तलू होगा। दोस्तों, अगर सूरज की बात की जाए तो हम इसे हर रोज देखते हैं। देखने में तो ये बिल्कुल छोटा सा लगता है, लेकिन ये बात हम सब जानते हैं कि ये ज़मीन से काफ़ी ज़्यादा फासले पर है, इसलिए इसका साइज़ छोटा लगता है और हकीकत में ये ज़मीन से बहुत ही बड़ा है। लेकिन क्या आपको पता है कि सूरज हमारी ज़मीन से कितना बड़ा है और ज़मीन से इसका फासला कितना है? वेल, साइंटिस्ट के मुताबिक सूरज का डायामीटर ज़मीन के डायामीटर से 109 गुना बड़ा है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये इतना लार्ज है कि हमारी ज़मीन जैसे तेरह लाख प्लैनेट्स इसके अंदर फिट आ जाएंगे। इसके अलावा अगर ज़मीन से सूरज के डिस्टेंस की बात की जाए तो सूरज हमारी ज़मीन से ऑलमोस्ट 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। एक और शॉकिंग फैक्ट ये भी है कि साइंटिस्ट का कहना है कि अगर सूरज एक दिन भी ज़मीन पर अपनी शुआएं ना भेजे तो देखते ही देखते ज़मीन पर मौजूद हर चीज़ ठंड की वजह से फ्रीज होना शुरू हो जाएगी और कोई भी इंसान जिंदा नहीं बच पाएगा। वेल, ये अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमतों में से एक है। दोस्तों, शायद आप में से बहुत से लोग ये बात जानते होंगे कि हमारा प्लेनेट इकहत्तर फीसद समुंदर और उनतीस फीसद लैंड पर मुश्तमिल है और अगर इसके समुंदर की बात की जाए तो हमारे कुरे अर्ज़ पर इस वक्त सात बर्रे-आज़म मौजूद हैं। हम में से बहुत से लोगों को लगता है कि शायद समुंदर शुरू से ही इतने बर्रे-आज़मों पर मुश्तमिल था, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। आज से कई हजार साल पहले ये प्लेनेट सिर्फ दो हिस्सों पर मुश्तमिल था। इसमें से एक जमीन का बड़ा सा टुकड़ा था और दूसरा पूरा का पूरा समुंदर था। इस जमीन के बड़े टुकड़े को पेंजिया का नाम दिया गया था, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया जमीन में कई तब्दीलियां आती गईं और इनकी वजह से ये मुख्तलिफ हिस्सों में बट गई। वरना पहले तो कोई आइलैंड होता ही नहीं था और ना ही कॉन्टिनेंट्स थे, बल्कि इस प्लेनेट पर एक तरफ जमीन थी और दूसरी तरफ पूरा समुंदर था। लेकिन इससे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि साइंसदानों का मानना है कि कई हजार साल बाद एक दफा फिर से पूरी की पूरी जमीन एक टुकड़े में जुड़ जाएगी और फिर से पेंजिया बन जाएगा और समुंदर पूरा का पूरा एक तरफ आ जाएगा। वेल, ये फैक्ट रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों, आप सबने ग्लोबल वार्मिंग के बारे में सुना होगा। ये असल में एक मौसमियाती तब्दीली है जिसमें ज़मीन का टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से हमारी ज़मीन के साथ क्या होगा? वेल, इसकी main reason green house gases में इजाफा और काश्तकारी वगैरह शामिल हैं। साइंटिस्ट के मुताबिक ग्लोबल वार्मिंग में जिस तेजी से इजाफा हो रहा है, इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आज से तीस साल बाद दो हज़ार पचास तक ज़मीन के मोस्टली इलाके इतने गर्म हो जाएंगे कि इनमें इंसान का सरवाइव करना नामुमकिन हो जाएगा। इवन के रिसर्चर्स का ये भी कहना है कि एक हज़ार साल बाद तो हमारी पूरी की पूरी ज़मीन का टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाएगा कि समुद्र का सारा पानी बुखारात बनकर उड़ जाएगा और फिर कुछ सालों में ही पूरा प्लेनेट एक रेगिस्तान में बदल जाएगा और इंसानियत का नामो निशान तक मिट जाएगा।
ये रियली बहुत शॉकिंग है। दोस्तों, अगर समुद्र की बात की जाए तो हमारे प्लेनेट का ज़्यादा हिस्सा समुद्र पर मुश्तमिल है और ज़मीन बहुत ही थोड़ी है जिस पर हम लोग रहते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस लैंड या खुश्की जिस पर हम रहते हैं, इसके नीचे भी कंप्लीटली पानी मौजूद है। वेल, साइंटिस्ट का कहना है कि अगर ज़मीन की खुदाई की जाए तो इसके नीचे आपको पानी के अलावा और कोई भी चीज़ नज़र नहीं आएगी। लेकिन इससे भी शॉकिंग बात यह है कि साइंसदानों ने समुद्र की तह में भी ज़मीन के नीचे एक और समुद्र दरियाफ्त किया है। रिसर्चर्स के मुताबिक समुद्र की तह से 660 किलोमीटर की गहराई में एक और समुद्र मौजूद है और ये समुद्र इस समुद्र से तीन गुना ज़्यादा बड़ा है। असल में इन दोनों समुद्रों के दरमियान में ज़मीन की एक लेयर मौजूद है जिसने इन्हें अलग करके रखा हुआ है। इनफैक्ट कुछ माहिरीन का ये भी मानना है कि हमारे प्लेनेट पर जो समुद्र मौजूद है, असल में वो इसी बड़े समुद्र से निकला हुआ पानी है जो इसकी गहराई में मौजूद था। माहिरीन के मुताबिक कई करोड़ साल पहले इनके दरमियान मौजूद लेयर में सुराख होने की वजह से बड़े समुद्र का पानी ऊपर आ गया था और यहाँ भी एक समुद्र बन गया। वेल, अगर इस लिहाज से देखा जाए तो ज़मीन पूरी की पूरी पानी पर मुश्तमिल है और हम पानी के ऊपर ही रह रहे हैं। दोस्तों, हम सब बचपन से ही ये बात सुनते आ रहे हैं कि हमारी ज़मीन गोल है। इवन कि हमें किताबों में भी यही पढ़ाया जाता है। इसलिए शुरू से ही हमारे माइंड में ये कॉन्सेप्ट बैठा हुआ है कि अर्थ राउंड शेप में है। लेकिन क्या आपको पता है कि हमारी ज़मीन असल में गोल शेप की नहीं है? सुनने में तो ये बात अजीब लगती है, लेकिन ये बिल्कुल सच है। असल में हमारी ज़मीन गोल और स्फेरिकल शेप का मिक्सचर है। इसे इलिप्सॉइड शेप कहा जाता है। लेकिन अगर हम स्पेस से ज़मीन को देखते हैं तो ये सर्कल शेप में नजर आती है। इसकी वजह यह है कि ज़मीन हर वक्त गर्दिश में रहती है, इसलिए ये हमें गोल शेप की नजर आती है। क्योंकि जब हम कोई चीज़ हवा में उछालते हैं तो चाहे वो किसी भी शेप की बनी हो, हमें वो गोल ही नजर आती है। इसी तरह ज़मीन भी जब ट्रैवल करती है तो गोल नजर आती है, लेकिन हकीकत में इसकी शेप गोल नहीं है। ये फैक्ट रियली बहुत शॉकिंग है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस आइकन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।